हिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए MPPSC assistant professor के लिए एक जानकारी जो है वो लेके आई हूँ। तो देखिए, जल्द ही 1700 assistant professor की भर्ती होनी है। अब यहाँ पे कुछ देखिए, विभाग ने भर्ती के लिए MPPSC को भेजा प्रस्ताव। तो अब प्रस्ताव जो है भेज दिया गया है। आगे कहाँ तक प्रोसेस पहुँचा है, चलिए मैं बता देती हूँ। प्रदेश में सरकारी कॉलेजों में शिक्षकों की कमी बनी हुई है। कॉलेजों में शिक्षक शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने और शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए प्रदेश सरकार शीघ्र ही कॉलेजों में 1700 assistant professor की भर्ती करेगी। और इसमें क्या है तो देखिए, अतिथि विद्वानों को 20 वरीयता अंक दिए जाएँगे। जो गेस्ट टीचर होते हैं, जो अतिथि विद्वान आएँगे, उनको 20 परसेंट जो है 20 अधिक अंक मिलेंगे औरों के मुकाबले। उल्लेखनीय है कि उच्च शिक्षा विभाग के कॉलेजों में ढाई साल पहले करीब उनतीस सौ असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति की गई थी, यानी कि ढाई साल बाद जो है आपके सामने ये वैकेंसी आई है, जिसमें 2000 पदों की वैकेंसी अभी होनी है और 2000 बाद में होनी है। इससे कॉलेजों की पढ़ाई काफ़ी हद तक पटरी में आ गई है। अब फिर करीब 1700 assistant professor नियुक्त किए जाएँगे। कॉलेजों में assistant professor, क्रीड़ा अधिकारी तथा ग्रंथपाल के पद के लिए मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा चयन परीक्षा कराई जाएगी। इन पदों के अभ्यर्थी अतिथि विद्वानों को आयोग की चयन परीक्षा में आयु सीमा की छूट यथावत रहेगी, यानी कि जो पहले थी उसी हिसाब से आयु सीमा की छूट निर्धारित है। प्रोफेसरों की भर्ती करने प्रस्ताव पी MPPSC भेज दिया गया है। अतिथि विद्वानों को कॉलेजों में किए गए शिक्षण कार्य के आधार पर उच्च शिक्षा विभाग निर्धारित मापदंड के अनुसार चार अतिरिक्त वरीयता अंक के अधिकतम अंक यानी 20 अंक उनको दिए जाएँगे। तो ये जो है उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इस चीज़ का निर्णय लिया है। तो फिलहाल जो है यही चीज़ जानकारी जो है मिली है कि जल्द ही ये वैकेंसी आने वाली है। तो अगर महीने की बात करें तो देखिए अक्टूबर तो बीत गया, सॉरी दिसंबर तो बीत गया है, तो अब दिसंबर महीने में नोटिफिकेशन जारी होना पॉसिबल नहीं है। तो अब जो है आपकी इसकी परीक्षा जनवरी में नोटिफिकेशन इसका जारी हो सकता है। तो जैसे ही इसके प्रति कोई भी चीज़ जानकारी मिलती है मैं आप सभी को ज़रूर बताऊंगी। देखिए कई सारी जगह पे ये भी चीज़ आ रही है सामने बात कि इसमें जीके को भी ऐड किया जा रहा है। तो देखिए एक फाइनल नोटिफिकेशन आ जाने दीजिए, आप सभी घबराइए मत, क्योंकि यहाँ डेली जो है मैसेज आ रहे हैं। तो विद्यार्थियों से मैं यही कहना चाहूँगी कि आप सभी इस चीज़ के लिए घबराइए मत।
आपके पास अपना जो कंसर्न सब्जेक्ट है, विषय से संबंधित जो सब्जेक्ट है, आप पहले उसकी तैयारी करिए। अगर नोटिफिकेशन भी एक महीने में आने की संभावना है ही, जल्द से जल्द जितने जल्दी आयोग की तरफ से आ जाता है तो जैसे ही इसका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा ये चीज़ भी क्लियर हो जाएगी और उसके बाद ही मैं सिलेबस के हिसाब से मैं आपको पुस्तकों की चर्चा भी कर दूंगी। और कोई समस्या हो किसी टॉपिक से संबंधित तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।